हेलो दोस्तों वेल्कम बेक टू माई यूटूब चैनल तो कैसे हो आप लोग आई हो कि अप लोग ठीक होंगे मसत होंगे मैं भी ठीक हूँ तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज मैं बना रही हूँ कड़ी तो उसके लिए मैं सब समान रेडी करके रख ली हूँ ये बुंदी मसाला बुंदी है और ये रहा दही और दही मैं एक ग्लास ली हूँ ये अद्रकलस उनका पेश्ट हरे मिट्स टमाटर और धनिया पता तो चलो वेशन को निकाल लेती हूँ ले लेती हूँ अंदाज से जितना मुझे चाहिए उस हिसाब से मैं अपने हिसाब से ल ले ली हूँ मतलब इसमें पाच लोग अच्छे से खा लेंगे मैं चार चमच ली हूँ वेशन और इसमें मैं डालूंगी थोड़ी सी लाल मिर्च पॉडर आधी चमच तो ये तिक्खी वाली है इसलिए मैं आधी चमच डाली और ये रहा हल्दी पॉडर उसके बाद ये रहा दही जो की एक गिलास है मतलब 2500 ग्राम दही है तो पूरा दही मैं ले ली और इसको अच्छे से मिला लेना है ये देखो दही बहुत अच्छी है अमूल की दही है तो चलो इसको मिला लेते है अच्छे से एक पेश्ट बना लेते है एक दम अलग तरीके से मैं बना रही हूं कड़ी आपने कभी नहीं देखा होगा ऐसे तो चलो आप लोग के साथ मैं सोची सेयर कर दो कड़ी तो ऐसे हमेशा हम लोग भी बनाते मैं भी बनाती हूं आप लोग भी बनाते हूं तो सबका अलग अलग तरीका रहता है तो मैं ये तरीके से ऐसी बनाती तो यह देखो इसमें अभी पानी एक बुंद भी नहीं डाली हूं मैं बस दही है जो मसाला डाली थी और वेशन बस यही कुछ है तो चलो अब मैं इसी गलास में ले लेती हूं पानी और इधर कड़ाई को गैस पे रख दी हूं कड़ाई गर्म हो गया तब इसमें चलो तेल जाल देती हूं क्योंकि अभी चौका लगानी है कड़ी की तो पहले यह काम कर लेती हूं तो मैं अभी यहां यूज कर रही हूं सरसो तेल सरसो तेल में कड़ी बहुत अच्छी बनती है तो मैं यहां सरसो तेल ले ली तो चलो तेल को गर्म होने देते हैं क्योंकि सरसो के तेल जब अच्छे से पक जाता है तब उसमें जीरा डालते है ठंडा में नहीं डालते हैं तो यह देखो तेल एकदम अच्छे से गर्म हो गया और गैस को मैं कम कर दी हूँ ताकि जीरा जले नहीं और इसमें डाल दी में जीरा और तेजपत्ता और यह बड़ी इलाईची छोटी इलाईची भाकर ज़्यादा कुछ नहीं डाली हूँ और ये रहा tomato, अद्रकले손के paste और हरी मिर्च आप यहां चाहे तो सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हो और नहीं तो आप हरी मिर्च भी डाल सकते हो मैं ज़्यादा अतर हरी मिर्च ही use करती हूं इसलिए मैं हरी मिर्च डाली और इसको भून लेना है अच्छे से इसमें में डाल दी आधी चमच, जीरा पॉड़र आधी चमच, काली मेर्च पॉड़र तो इसको भी अच्छे से मिला लेनी है, ये देखो और इसमें मैं प्याज नहीं डाली हूँ इसमें लइसून डाली हूँ तो चलो, अब ये जो गोल है ना पेश्ट है जो वेशन और दाही के पेश्ट बनायी थी, इसको अब पतला कर लेते हैं, इसमें पानी डाल देते हैं, तो चलो इसको अच्छे से मिला लेना है, ताकि एक भी इसमें उहता है न, फुटका न रहे, दाना दाना न दीखे वेशनों, तो ऐसे भी नहीं दीखेगा, क्योंकि उ बहुत गाड़ा है और पकेगा तो और भी गाड़ा होगा तो इसमें और पानी डालूंगी में यह देखो पानी डाल दी और इसमें अभी डाल दी में नमक नमक आप अपने स्वादरू साथ डाल सकते हो नमक डालके मिला दी और चलो अभी मसाला भी रेडी हो गया है तो इसम अभी डाल दी में और कलर थोड़ा वाइट जैसा दीख रहा है क्योंकि फ्लसलेट जलाई हूं न तो उसके वज़े से थोड़ा कलर दीख रहा है वैसे सामने से एक दम यलो है कड़ी सामने से ज्यादा यह अच्छा लग रहा है पता ना मूबाइल से क्यों आता है कलर चेंज रहता है प्याज भी नहीं रहता इसमें खाने में बहुत एच्छी लगती हो जो लह सुन रहता है ना उसी का टेस्ट आता है मतलब बहुत एच्छी लगती कड़ी तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राइब करना और यह देखो कड़ी पक गई है तो इसमें अब पानी डालेंगे ये देखो इसके बाद ऊपर से मैं कड़ी को पहले पका ली उसके बाद फिर से थोड़ा सा पानी डाली और इसको पकाना है फिर मैं पानी डालूंगी इसमें क्योंकि अभी भी मुझे लग रहा है कि कड़ी अभी गाड़ी और और पकेगी कड़ी तो पकेगी तो तो इसमें और पानी डालती मैं यह देखो अभी सही दिख रहा होगा आप लोग को वी अच्छा दिक रहा होगा यह देखो और एक भी फट्टा नहीं है दही मतलब एक होता है ना कि कि धनिया पता के बीना कड़ी दूरा एकदम तो इसमें कड़ी पता सौरी धनिया पता और ये बुंदी डाल दी मैं बस यहां एक चीज के कमी रह गई जो कि मेरे पास अभी नहीं था कड़ी पता तो नहीं था तो मैं नहीं डाली तो चलो इसको पका लेते हैं अच्छे से तो कड़ी बनकर रेडी हो गई है एकदम मतलब जादा ना गाड़ी है ना पतली है एकदम मीडियम साइज यह बहुत अच्छी देखो कड़ी कड़ी बनकर रेडी हो गई है आप इसे मतलब चावल के साथ दलिया के साथ खा सकते हो बहुत अच्छी लगती है ये कड़ी तो कड़ी पूरा बनकर रेडी हो गई है और ये है चावल तो चावल के उपर कड़ी डाल दी आप इसे चावल के साथ अराम से खा सकते हो बहुत अच्छी लगती है चावल के साथ कड़ी ये देखो मैं चावल के साथ कड़ी डाल दी और ये है बड़ी इलाईची जो की थोड़ी सी मतलब दिगने में अजिब लगती थी तो मैं हटा दी इसको और ये रहा दलिया जब भ अभी मैं इधर बना रही हूँ आलू के भुजी आईए देखो आलू के भुजी अभी बनके रेडी हो गई है तो कैसी लगी ये कड़ी की रेस्पी कड़ी चावल और उसके साथ आलू के भुजी आ हो तो मज़ा ही कुछ और है तो अगर आप लोग को ये रेस्पी पसंद बताना और कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी लगी ये रेस्पी ऐसी अचीच वीडियो लेकर आती रहूंगी मिलती हूं नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई